हेलो दोस्तों, तो आपका स्वागत है ad Jharkhand classes में। और ad Jharkhand classes आप लोग के लिए एक बेहतरीन न्यू नागपुरी सिलेबस के अनुसार नागपुरी का यहाँ संपूर्ण क्लास समझिए कि कंप्लीट होने वाला है, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट, जिसका जिस जिस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। और पीडीएफ के लिए कांटेक्ट कर सकते हैं इस नंबर पे double eight six three double eight four two eight one, है ना। अभी जो पीडीएफ का प्राइस है ओनली टू नाइन्टी नाइन है, लेकिन वीडियो पूरा फुल फ्री है, जो कि आप डिस्क्रिप्शन में आपको दिया गया है, है ना। तो आप ज़रूर देखिए वीडियो को, क्योंकि यहाँ से आपके नाइन्टी प्लस तो पक्का आने वाले हैं, ठीक है। नाइन्टी प्लस पक्का आने वाले हैं, एक भी प्रश्न छूटेगा नहीं, आप अगर सारे क्लास को देख लिए और याद कर लिए तो, ठीक है ना। तो चलिए हम लोग अभी ये क्लास तो कर रहे हैं, लेकिन क्लास करने से पहले मैं बता दूं कि क्लास चौवन तक अगर आप लोगों ने नहीं किया है तो ज़रूर कर ले, ठीक है। ये जो क्लास है शुरू से अंत से लेकर, यानी कि फोर साहित्यिक निबंध, नाटक, शिष्ट कथा, खंड ग पहले कंप्लीट कराया गया, फिर खंड ख की ओर। तो यहाँ जो है क जो व्याकरण का पार्ट है और खंड ग का टोटल करा दिया गया mcq के साथ। जो कहानियाँ हैं उसका शॉर्ट नोट्स mcq कराया गया है, वन लाइनर कराया गया है, ठीक है। तो यहाँ जो अभी क्लास हो रहा है mcq के साथ कविता का होगा muluk bharat, ठीक है, जिनके लेखक हैं अजीज अंसारी। इस नंबर पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं पीडीएफ के लिए, जो कि jssc cgl और नागपुरी के लिए इंपॉर्टेंट है। पहले क्या क्या पढ़ चुके हैं हम लोग, तो देखिए साहित्यिक निबंध टोटल पढ़ चुके हैं, है ना। साहित्यिक निबंध टोटल पढ़ चुके हैं, टोटल कंप्लीटेड है mcq के साथ। नाटक भी कंप्लीटेड है, नाइन्टी फाइव प्रश्न जो है इंपॉर्टेंट कराया गया। इसका मैराथन क्लास भी है, पार्ट वन पार्ट टू करके भी है, पूरा एकदम अच्छे से डिटेल्स में पढ़ाया गया है, ठीक है। कोई पेड कोर्सेज आपको खरीदने की ज़रूरत नहीं है, है ना, कोई पेड कोर्सेज नहीं खरीदने का ज़रूरत है, ठीक है। अगर आप जुड़े ad Jharkhand classes से, ये सब सारी कथा का हिंदी विश्लेषण है और शॉर्ट नोट्स तैयार किया गया है, ठीक है। कंगन चूड़ी ये सब सारे का शॉर्ट नोट्स तैयार है। और अभी जो हम लोग चल रहे हैं ये muluk bharat, ये सारी कविताएं हो गए हैं जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। अब हम लोग जो आज के बाद खत्म हो गया इसका एक मैराथन क्लास आएगा, उसके बाद हम लोग ये पढ़ेंगे, ठीक है। उसके बाद एक मैराथन क्लास आएगा लोकगीत का, ठीक है। इतना में आपका आठ से नौ, सात से आठ मैराथन क्लास में आपके टोटल सीजीएल का nagpuri class खत्म हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए अभी हम लोग चलेंगे किसकी ओर, है ना, ये muluk bharat की ओर, ठीक है। muluk bharat जो कि अजीज अंसारी के द्वारा लिखा गया है। तो चलिए muluk bharat कहने का मतलब ये है कि ये <clears throat> जो मुल्क भारत के बारे में, भारत मुल्क के बारे में पढ़ाया गया है, क्या था क्या नहीं था, ठीक है, उसके बारे में हम लोग चर्चा करेंगे इसमें। तो चलिए muluk bharat, ठीक है, मुलुक भारत मुलुक भारत आहे बड़ी बलवान रे, हिंदू मुसलमान डेरा जहाँ क्रिस्तान सोना जहाँ क्रिस्तान रे। ठीक है, कहने का मतलब है कि जो हमारा मुल्क भारत है ना, भारत मुल्क बहुत ही बलवान है, जिसमें हिंदू मुस्लिम सभी लोग, क्रिस्तान के लोग सभी लोग रह रहे हैं। ठीक है, देश तो गुलामी रहे अंग्रेज शासन रे, तन मन धन दे कतई बलिदान सोना कतई बलिदान रे। कहने का मतलब ये है कि तो ये जो हमारा देश था अंग्रेजी शासन का गुलाम था, ठीक है, जो कि तन मन धन दे के पूरा बलिदान करके, ठीक है, ये सोना को एकदम निखारा है, मतलब कि आज़ाद कराया है। अब चलिए कौन कौन से बलिदान दिए हैं मेरे स्वतंत्रता सेनानी, ठीक है, इसमें तो बहुत ही मेहनत लगे हैं भाई, इसमें कोई शक नहीं है, बहुत लोगों ने गान जो है जान गंवाए हैं इसमें। ठीक है, यहाँ जो है मौलाना आज़ाद, गांधी, नेहरू जवाहर रे, डॉक्टर राजेंद्र बाबू बड़ी बुद्धिमान रे, सोना बड़ी बुद्धिमान रे। देखिए दोस्तों, यहाँ जो है इमोशनल बातें हैं, क्योंकि कवि जो लिखते हैं ना बहुत ही अच्छे तरीके से सजा कर लिखते हैं, जो कि बहुत ही बेहतरीन यहाँ बात को लिखा गया है। कहने का मतलब मौलाना जी, गांधी जी, नेहरू जी, सारे लोग इसमें अहम भूमिका निभाए हैं। ठीक है, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो हैं बहुत ही बुद्धिमान इनको बोला गया इस कविता में, तो इस बात को भी ध्यान में रखेंगे। सुभाष चंद्र बोस फौज के कप्तान रे, तो देखिए यहाँ फौज का कप्तान किसे बोला गया है? सुभाष चंद्र बोस को। यही सब सारे प्रश्न आएंगे, इसलिए आप लोग टेंशन ना लें, जो आगे आपका जो MCQ कराने वाला है ना, यही सब सारे प्रश्न होंगे। गोड़ नहीं कर ले पाछे लहरली सीना तान रे, सोना गोड़ नहीं पाछे कर ले। ठीक है, कहने का मतलब ये है कि सुभाष चंद्र जी फौज कर कप्तान थे, जो कि अपना दुश्मन के सामने, अंग्रेज के सामने वो अपना गोड़ कभी पाछे नहीं किए, पीछे कभी नहीं किए, सीना तान के एकदम खड़े रहे अंग्रेज के सामने। ठीक है, वीर वीरांगनी लक्ष्मीबाई धनी रे, कुंवर भगत संगे देले जीवा दान सोना, कुंवर भगत संगे देले जीवा दान रे सोना। ठीक है, कहने का मतलब कि वीर वीरांगनी लक्ष्मीबाई धनी, ठीक है, वीर वीरांगनी किसे बोला गया? लक्ष्मीबाई को। कुंवर भगत सिंह दिले जीवा दान रे, कहने का मतलब है कि कुंवर सिंह साथे भगत सिंह भी दिले। ठीक है, तो कुंवर सिंह साथ में कौन दिले जीवा दान? भगत सिंह। ठीक है, चंद्रशेखर शेख भिखारी रे, जय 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 बिरसा महान सोना, जय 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 बिरसा महान सोना, है ना। कहने का मतलब कि ये जो चंद्रशेखर, शेख भिखारी, ये सब सारे स्वतंत्रता सेनानी हैं, फ्रीडम फाइटर्स हैं। ठीक है, और यहाँ जो झारखंड में हुआ है बिरसा भगवान का जय जय हुआ है, इस नागपुर कर धरती में बिरसा भगवान कर ये भी चढ़ कर भूमिका निभाए हैं। एकता के देखी सुनी फिरंगी हैरान रे, तो फिरंगी जो है अंग्रेज लोग है, अंग्रेज मन लोग कैसे हैरान हुए? तो एकता को देखकर, एकजुटता को देखकर। ठीक है, कहत अजीज अली तिरंगा गाड़ी रे, मतलब जो अजीज अली कह रहे हैं ना, वो तिरंगा गाड़ने के लिए कह रहे हैं। अजीज यहाँ कवि हैं, ठीक है, अजीज अंसारी, अजीज अंसारी तिरंगा गाड़ने के लिए बोल रहे हैं। वीर मनक कर करूँ शोभे गुणगान रे सोना, वीर मनक कर करूँ शोभे गुणगान। तो वीर मनक कर करूँ शोभे गुणगान रे, तो यहाँ जो कवि बोल रहे हैं, जो सभी वीर लोग हमरे जो फ्रीडम फाइटर्स हैं उनका गुणगान गाने के लिए अजीज कह रहे हैं। तो दोस्तों चलिए अभी हम लोग MCQ की ओर चलते हैं, ठीक है। इसका हम लोग अभी मुल्क भारत का MCQ पढ़ेंगे, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ जो है आपका मुलुक भारत का जो लेखक हैं वो अजीज अंसारी हैं। पीडीएफ प्राप्त करने के लिए इस नंबर पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं। कहने का मतलब व्हाट्सएप मैसेज करेंगे, not a call, call कोई भी नहीं करेंगे क्योंकि इतना लोगों का कॉल, ठीक है, रिसीव करना मुश्किल होता है, है ना। तो इस नंबर पे मैसेज करेंगे, आपका जो है मैसेज पर ही रिप्लाई दिया जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट फर्स्ट नंबर जो प्रश्न है, मुलुक भारत कर रचनाकार के है कहे। मुलुक भारत कर जो मुल्क भारत है, भारत मुल्क का रचनाकार कौन है कहे, यहाँ मुलुक भारत है, ठीक है। तो यहाँ जो है अजीज अंसारी जी हैं लेखक। सेकेंड नंबर प्रश्न है, अजीज अंसारी कर लिखल कविता निम्न में से कौन है, तो ये मुलुक भारत, ठीक है। नेक्स्ट जो प्रश्न है, तीन नंबर प्रश्न, हम, हम लोग भारत मुल्क कैसन आए, हम लोग का जो है, हम लोग का भारत मुल्क कैसन आए कविता कर अनुसार, तो बलवान है, कैसन है, बलवान है रे, ठीक है। मुलुक भारत में कौन कौन कर धर्म लोग रहना, कौन कौन कर जो धर्म लोग होता है वो, तो हिंदी, मुसलमान, क्रिस्तान सभी लोग रहते हैं, दोनों रहते हैं, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक है, क्रिस्तान को भी लोग रहते हैं। पांचवा नंबर जो प्रश्न है, मुलुक भारत पर केकर शासन रहे, ठीक है। मुल्क भारत पर जो था सभी का शासन रहा है, लेकिन इस, इस जो कविता में बोला गया अंग्रेज पर, तो हम लोग अंग्रेज मारेंगे, ठीक है। नेक्स्ट जो प्रश्न है, अगला प्रश्न नंबर सिक्स नंबर जो प्रश्न है, बहुत सारे स्टूडेंट बोलते हैं कि सर आप इतना शॉर्ट में क्यों पढ़ाते हैं, बहुत सारे विद्यार्थी बोल रहे हैं। तो दोस्तों अगर हम यही ऑप्शंस को बारी बारी करके लास्ट में आंसर बताएं तो वो तो लंबा वीडियो जाएगा ही, जो कि कोई बेनिफिट्स नहीं होंगे, ठीक है। आपको पीडीएफ मिल रहा है, आप रिवीजन करिए, है ना, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आपका हम कोई टाइम लें। मैं ऐसे भी नहीं चाहता हूँ कि आप लोग का कोई टाइम जाए थोड़ा सा भी, क्योंकि I know about the time for students. Students का टाइम बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, लेकिन हर एक स्टूडेंट्स को ये मालूम नहीं होता है कि समय कितना बलवान है, ठीक है। इसलिए जो भी समय मिल रहा है उसमें आप तैयारी कीजिए। ये जो है मुलुक भारत कविता में कैठो पद है, तो सात गो पद है। कितना पद है याद रख लेंगे, कमेंट सेक्शन में ये पद जरूर रखेंगे, पद जरूर पूछता है, जो भी कविता में आपको पद दिया गया है पद रट लेंगे, ठीक है, एकदम पद रट लेंगे। नेक्स्ट जो सेवन नंबर प्रश्न है, अंग्रेजी शासन से भारत कर आज़ादी करावे के लिए का का कर बलिदान देवल गए, तो तन मन धन सौबे, ठीक है।
आठ नंबर प्रश्न क्या कहता है भाई, muluk bharat कविता के अनुसार भारत मुल्क कर अंग्रेजी शासन से निम्न कौन कौन स्वतंत्रता सेनानी बलिदान दिले? तो देखिए ऑप्शन नंबर इसका डी हो जाएगा, सौभे। कौन कौन? मौलाना आजाद, गांधी जी, जवाहरलाल नेहरू, सारे लोग। नेक्स्ट नाइन नंबर प्रश्न है, कविता के अनुसार सबसे बड़ बुद्धिमान के के, के बोले गए के इस कविता में? तो राजेंद्र बाबू को। ऑप्शन नंबर इसका सी सही आंसर हो जाएगा, राजेंद्र बाबू को सबसे बड़ी बुद्धिमान बोले गए के। फौज कर के कप्तान रहे? फौज कर कप्तान कौन रहे इस कविता में? तो सुभाष चंद्र बोस जी को बोला गया था। और ये डाइट कर सामना किए, सामना किए थे अपने दुश्मनों का, सीना तान के किए थे और अपने जो है कदम कभी पीछे नहीं किए थे, ठीक है, हमेशा आगे की ओर कदम बढ़ाए थे। तो दोस्तों जिस प्रकार ये स्वतंत्रता सेनानी, फ्रीडम फाइटर्स, ठीक है, हम लोग को हमेशा इन लोग का गुणगान गाना चाहिए हम लोग को, ठीक है, और भगवान से प्रार्थना करना चाहिए कि भाई अच्छा हो सब, ठीक है। ग्यारह नंबर जो प्रश्न है, वीर वीरांगनी के के कहल गेल है के? तो ये जो है लक्ष्मी बाई को कहा गया है, रानी लक्ष्मी बाई को। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, कुंवर सिंह संगे कौन दिलाई अपन जीव कर दान? ठीक है, इस कविता के अनुसार कौन दिलाई भाई जीव कर दान? तो ऑप्शन नंबर बी भगत सिंह दिलाई भाई, ठीक है, कौन दिलाई? भगत सिंह। तेरह नंबर प्रश्न क्या बोलता है, इस कविता में कौन कौन स्वतंत्रता सेनानी के जय जय होलक? तो जय जय के कर होलक? बिरसा भगवान कर। ऐसे तो सभी का जय जय, लेकिन इस नागपुर कविता में, इस कविता में जय जय किसको बोला गया है? तो सबका हुआ है, ठीक है, लेकिन बिरसा भगवान को यहाँ स्पेशली बोला गया है। का देखी के सुनी के फिरंगी हैरान होलक? का देख के और सुन के फिरंगी हैरान हुआ? एकता, ठीक है। पंद्रह नंबर प्रश्न क्या कहता है, कौन कहलक तिरंगा गाड़े के? तो अजीज, हम लोग कर कवि अजीज अली, ठीक है, हम लोग कर कवि। नेक्स्ट सोलह नंबर प्रश्न, कवि के के कहल कहलक गुणगान करे के? तो के के मतलब कि किसको, मतलब कि किनका हम लोग गुणगान करें हमेशा? तो वीर मनक कर, जो वीर लोग हैं, जो फ्रीडम फाइटर्स थे, उनका हम लोग का मतलब कि हम, हम लोग गुणगान करने के लिए, हम लोग को गुणगान करने के लिए कवि बोले हैं। सत्रह नंबर जो प्रश्न है क्या बोलता है, देख लेते हैं, ठीक है। सुभाष जन, सुभाष चंद्र बोस खाली स्थान के कप्तान रे, मतलब कि किस चीज़ का वो कप्तान थे? गोड़ नहीं करले पाछे रहले सीना ताइन सोना, ई पंक्ति के लिखे में ई पंक्ति के रिक्त स्थान के पूरा करूं, तो ये फौज कर कप्तान थे, ठीक है, ऑप्शन नंबर इसका बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट जो आपका है ये लास्ट जो कविता का mcq बचा है, अठारह नंबर प्रश्न, गोड़ नी मतलब के नहीं कर ले पाछे, ठीक है, पाछे के नहीं कर ले इस कविता के अनुसार, तो सुभाष चंद्र बोस वो फौज के कप्तान थे और वही पाछे नहीं किए थे। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा, ठीक है, इसका जो है mcq के साथ पूरे क्लास को कराया गया है, ठीक है, और मुझे उम्मीद है कि सारी क्लास मुझे उम्मीद है कि सारी क्लास को एकदम आप अच्छे तरीक़ों से, अच्छे ढंग से देख रहे होंगे, ठीक है। और इसी प्रकार से आपका जल्दी समाप्त होगा और आप 90 प्लस अवश्य कर सकते हैं, ठीक है। ये वीडियो कैसा लगा? अच्छा लगा तो दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें, क्योंकि free of cost total video है यहाँ अवेलेबल, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। पीडीएफ के लिए कांटेक्ट कर सकते हैं इस नंबर पे 8863884281, है ना। धन्यवाद वाचिंग फॉर this video. जय हिंद, जय भारत।